नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali. आप सभी का स्वागत, अभिनंदन हमारे चैनल पर और गोचर में बुध के धनु राशि में प्रवेश के इस एपिसोड में। vedic jyotish में budh grah को प्राकृतिक रूप से शुभ ग्रह माना गया है। हालांकि budh grah शुभ ग्रह के संपर्क में आने पर शुभ प्रभाव और अशुभ ग्रह के संपर्क में आने पर अशुभ प्रभाव देने वाला ग्रह है। budh grah को बुद्धि, वाणी, तर्क शक्ति, गणित, व्यापार, स्टेटिक्स और यात्राओं का कारक माना गया है। budh grah को मिथुन और कन्या राशि का स्वामित्व प्राप्त है। वहीं बुध आश्लेषा, ज्येष्ठा और रेवती नक्षत्र के स्वामी होते हैं। बुध के शुभ प्रभाव वाले जातक आमतौर पर एक अच्छे वक्ता, तर्क शक्ति और गणितीय कार्यों में निपुण होते हैं। budh grah को सनातन धर्म में देवता के रूप में पूजा जाता है। बौद्धिक कार्यों में सफलता पाने के लिए और कारोबार की स्थिति को सुधारने के लिए भी budh grah की पूजा अर्चना की जाती रही है। हिंदू शास्त्रों के अनुसार बुध हमारी प्रज्ञा के देवता हैं, इसलिए यदि बुध अगर kundali में शुभ ग्रहों के साथ विराजमान है तो व्यक्ति को जीवन में समृद्धि मिलती है। वहीं आपकी kundali में बुध अगर अनुकूल अवस्था में नहीं है तो आपको बुध से जुड़े उपाय करने चाहिए। ऐसा करने से जीवन में आ रही कई परेशानियां दूर हो सकती है। अगर स्टूडेंट्स की बात करूं तो उनके लिए बुध की स्थिति का अच्छा होना बहुत ज्यादा आवश्यक है, क्योंकि बुध को बुद्धिदाता ग्रह माना गया है। खासकर वो छात्र जो या वो स्टूडेंट जो स्टेटिक्स लिए हुए, वो स्टूडेंट जो मैथमेटिक्स लिए हुए, इंजीनियरिंग लिए हुए, इकोनॉमिक्स लिए हुए, उन लोगों को बुध ज्यादा सपोर्टिव होता है। बुद्धि, तर्क शक्ति और वाणी का कारक budh grah अब एक बार फिर राशि परिवर्तन करते हुए 25 दिसंबर 2019 को धनु राशि में प्रवेश कर रहा है और यहां धनु राशि में 13 जनवरी 2020 तक स्थित रहेंगे। आइए जानते हैं कि आपकी राशि पर बुध के इस गोचर का क्या प्रभाव होगा, शुभ या अशुभ, पॉजिटिव या नेगेटिव। शुरुआत करते हैं मेष राशि से। बुध आपकी राशि से, जी हाँ, आपकी राशि का मतलब ये कि ये जो एपिसोड है ये मून साइन पर आधारित है। आपकी जन्म kundali में जहां पर चंद्रमा है वहां जो नंबर लिखा हुआ है वही आपकी राशि है। तो बुध आपकी राशि से नवम भाव में गोचरवश जब आते हैं तब खेद, पीड़ा, सभी कार्यों में विघ्न, बाधाएं आ सकती है। यात्रा में असुविधा तथा हानि हो सकती है। धन और मान सम्मान की भी हानि हो सकती है। संबंधियों तथा भाइयों से वैमनस्यता, विरोध हो सकता है। धर्म की बातों में जातक छिद्रावेषण करता है अतः धार्मिक कामकाज में कमी निकालता है, बुराई करता है। आइए बात करते हैं वृषभ राशि की। बुध आपकी राशि से आठवें भाव में गोचरवश जब आते हैं तो धन का लाभ तथा संतान को सुख होता है, शत्रुओं पर विजय प्राप्त होती है, हर कार्य में सफलता तथा प्रसन्नता बढ़ती है। व्यक्ति की आर्थिक स्थिति तथा सामाजिक स्थिति ऊंची होती है अर्थात और बलवान होती है।
राशि से second, fourth, sixth, eighth, tenth और इलेवेंथ जब जब बुध आएगा तब तब बहुत इंप्रूवमेंट करेगा। आइए बात करते हैं मिथुन राशि की। बुध आपकी राशि से सेवंथ हाउस में आने से शरीर निस्तेज और पीड़ा युक्त हो जाएगा। जीवन साथी और परिवार आदि से विवाद रहेगा। मित्रों तथा संबंधियों से भी अनबन हो सकती है। गवर्नमेंट की ओर से भय लगा रहता है तथा रुपए पैसे का नुकसान हो सकता है। यात्रा में और व्यवसाय में लाभ नहीं हो सकता है। मनुष्य चिंताओं में अर्थात टेंशन में ग्रस्त रहता है, टेंशन में रहता है, टेंशन में दुखी रहता है। आइए अब बात करते हैं कर्क राशि की। बुध आपकी राशि से सिक्स्थ हाउस में गोचरवश आने पर धन, अन्न और उत्तम वस्त्रों की प्राप्ति होगी, अर्थात बहुत अच्छी शॉपिंग होगी, बहुत अच्छी परचेजिंग करेंगे, अच्छी और मनोरंजन पुस्तकें या फिल्में देखने का अवसर मिलेगा। शत्रुओं पर विजय प्राप्त होगी, सभी लोग जातक का मान सम्मान करेंगे, अच्छा शारीरिक और मानसिक सुख प्राप्त होगा। लेखन तथा वाद्य कला में अर्थात जो राइटिंग करते हैं या कोई उनको इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं या जिन्हें गाने का शौक है उनको बहुत अच्छी ख्याति मिल सकती है, प्रसिद्धि मिल सकती है। आइए अब बात करते हैं सिंह राशि की। बुध आपकी राशि से पंचम भाव में गोचरवश आने से मानसिक पीड़ा रहेगी, योजनाओं पर किया हुआ कार्य सफल नहीं हो, हो पाएगा। संतान तथा जीवन साथी से मन मुटाव हो सकता है। आर्थिक क्षेत्र में परेशानी आ सकती है। अन्य लोगों से रोमांटिक बातें, प्रेम वार्ताएं होंगी लेकिन असफल। आइए अब बात करते हैं कन्या राशि की। बुध आपकी राशि से फोर्थ हाउस में आने से, गोचरवश आने से धन की प्राप्ति होगी, माता का सुख मिलेगा, माता का स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, माता से आशीर्वाद, स्नेह या गेन प्राप्त होगा। जमीन जायदाद में वृद्धि होगी। अच्छे विद्वानों तथा भद्र पुरुषों से अतः समाज के जो गणमान्य लोग हैं, हायर सोसाइटी के लोग हैं, उच्च पदस्थ लोगों से मित्रता बढ़ेगी, सर्कल बढ़ेगा। घरेलू जीवन का सुख भी बहुत अच्छा मिलता है इसी समय काल में। आइए अब बात करते हैं तुला राशि की। बुध आपकी राशि से थर्ड हाउस में आने से व्यक्ति को भयभीत होकर के रहना पड़ता है। उसके साहस में, उसकी स्ट्रेंथ में, उसकी एनर्जी में कमी आ जाती है। बंधुजनों से, परिवारजनों से झगड़ा होता है और ऐसे ही समय में धन की हानि भी हो सकती है। व्यक्ति भय के कारण भागता फिरता है, अर्थात किसी न किसी बात से डरा रहता है, इसलिए सामने नहीं आ पाता है या फेस करना नहीं चाहता है। लेकिन नए मित्रों की प्राप्ति इसी समय काल में होती है, अर्थात अनजान लोग भी आपकी सहायता करने को आतुर होते हैं। आइए अब बात करते हैं vrashchik राशि की। बुध आपकी राशि से सेकंड हाउस में जब गोचरवश आते हैं तब आनंद की वृद्धि होती है, धन धान्य और आभूषणों की प्राप्ति होती है, अर्थात आपका जो इन्वेस्टमेंट होगा वो जेम्स एंड ज्वेलरी में हो सकता है। अपनी बोलने की शक्ति में, अपनी वाक शक्ति में, भाषण शक्ति में मनुष्य अच्छा पैसा कमा सकता है। जो मोटिवेशनल स्पीकर हैं या जो मीटिंग्स में जाकर के, सभाओं में जाकर के, या जिनको बोलने का प्रोफेशन ही है, वो लोग इस समय काल में बहुत अच्छा गेन कर सकते हैं।
जो स्टूडेंट्स हैं उनको विद्या में, शिक्षा में अच्छी उन्नति प्राप्त होगी। इसी समय काल में अच्छे खाने पीने का आपको सुख प्राप्त होगा तथा संबंधियों से धन की प्राप्ति भी हो सकती है। जो रुपया पैसा आपने पहले दिया हुआ है वो भी वापस मिलना संभव हो सकता है। आइए अब बात करते हैं धनु राशि की। बुध आपकी राशि में ही गोचरवश आने पर दूसरों की निंदा करने में, चुगलखोरी में समय व्यतीत होता है व्यक्ति का। जातक अप्रिय शब्दों का प्रयोग करता है, धन हानि और बंधन का भय रहता है। छोटे मोटे लड़ाई झगड़ों के कारण उसके धन की हानि होती है, रुपए पैसे की हानि होती है और वो व्यर्थ ही इधर इधर नुकसान करा बैठता है। लोग उसका आदर सत्कार भी नहीं करते हैं। संबंधियों को भी हानि पहुंचती है, संबंधियों से भी उसको भी हानि पहुंचती है और यात्रा यदि कोई करे तो भी व्यक्ति को वो यात्रा सक्सेसफुल नहीं रहती है, न यात्रा में उसको आदर मिल पाता है, उल्टा उसका अपमान अपयश होने का डर लगा रहता है। आइए अब बात करते हैं मकर राशि की। बुध आपकी राशि से द्वादश भाव में गोचरवश आने से धन तथा सुख की हानि हो सकती है, मन में संताप रह सकता है, भोजन में भी इंटरेस्ट कम हो जाएगा अर्थात अरुचि होने लगेगी। लड़ाई झगड़े आदि के कारण प्राय सभी कार्यों में व्यवधान आता है, नुकसान होता है। शत्रुओं द्वारा अपमान तथा उसका हानि हो सकती है, पराजय उसको मिल सकती है। शारीरिक स्वास्थ्य भी अच्छा नहीं रहता इसी समय काल में और संबंधियों से, परिवारजनों से भी अनबन रहती है, मनमुटाव रहता है। जो स्टूडेंट्स हैं उनको भी अपनी शिक्षा में लॉस हो सकता है, हानि हो सकती है, एब्सेंट हो सकते हैं और हो सकता है कि आपने जो एग्जाम देने वाला हो, जो आप सेशन में हो, उसमें अनसक्सेस भी हो सकते हैं यदि इसी समय काल में एग्जाम है तो। तो आपको बहुत ज़्यादा केयरफुल रहना है जो मकर राशि के स्टूडेंट हैं उनको। आइए अब बात करते हैं कुंभ राशि की। बुध आपकी राशि से इलेवेंथ हाउस में गोचरवश आने पर स्वास्थ्य, सुख, यश और धन की प्राप्ति होगी। मित्रों और पारिवारिक सदस्यों से अच्छी मेल मुलाकात रहेगी, मेल मिलाप रहेगा और उनसे सुख प्राप्त होगा। संतान प्राप्ति की भी संभावना इसी समय काल में है। संतान प्राप्ति की सूचना आपको मिल सकती है। मान लीजिए आपने कोई टेस्ट कराया और उसमें वो टेस्ट पॉजिटिव आ गया, अर्थात आपका जीवन साथी या आप ही कुंभ राशि की हैं तो आपको प्रेगनेंसी अर्थात कंसीवमेंट हो चुका है, ये सूचना आपको मिल सकती है। शुभ कार्यों की प्रवृत्ति अधिक बढ़ जाती है इसी समय काल में। आइए अब बात करते हैं मीन राशि की। बुध आपकी राशि से दसम भाव में गोचरवश जब आता है, अर्थात इस समय 25 दिसंबर से लगा करके 13 जनवरी तक आपको किसी नए पद की प्राप्ति हो सकती है, अर्थात प्रमोशन मिल सकता है।
शत्रुओं की पराजय का सुख मिलता है, व्यवसाय में वृद्धि होती है, मानसिक सुख शांति के साथ साथ उत्तम गृहस्थ सुख या उत्तम गृह सुख भी व्यक्ति को मिल सकता है। मान सम्मान में वृद्धि होती है और उसको सफलता की प्राप्ति होती है और ऐसे ही समय में व्यक्ति द्वारा समाज के लिए जनहित के कार्य भी हो सकते हैं। आइए अब बात करते हैं उपायों की। जिन जिन राशि के लोगों को बुध नेगेटिव फल देगा उन लोगों को, उन जातकों को बुध के उपाय जरूर करने चाहिए। वो बुध के उपाय क्या हो सकते हैं ये ध्यानपूर्वक सुनिए और जो हो सकता है वो करने का प्रयास कीजिए। नित्य शालिग्राम का पूजन करके उस पर तुलसी पत्र चढ़ाना है और उस तुलसी पत्र का सेवन करना है, अतः स्वयं को ग्रहण करना है। गणपति की पूजा उपासना करके दूर्वा अवश्य चढ़ानी है, इससे कर्ज में राहत मिलती है। नित्य गणपति अथर्वशीर्ष का पाठ करने से वाणी का प्रभाव और बुद्धि का प्रभाव विलक्षण हो जाता है। व्यापारिक अड़चनों और संतान को कष्ट की स्थिति में गोपाल सहस्त्र नाम का पाठ करना श्रेष्ठ होता है। जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए बुद्धि भाव को मजबूत करने के लिए तथा धन प्राप्ति के लिए बुध यंत्र के साथ में पन्ना जड़वा करके पहनना चाहिए। हो सके तो नित्य गणपति भगवान के दर्शन करने चाहिए। आसपास कोई मंदिर है गणपति जी का तो वहां तक चल करके जाना चाहिए, दर्शन करने चाहिए। दुर्गा पाठ करना और कुंवारी कन्याओं को दान दक्षिणा देकर के संतुष्ट करना यह भी एक अच्छा उपाय है। साबुत मूंग या हरी वस्तुओं का दान देना चाहिए। हर बुधवार को हरी वस्तुओं का दान देने से बहुत ज्यादा शांति मिलती है। budh grah के पिरामिड का प्रयोग कर सकते हैं। जहां आप सोते हैं वहां budh grah का पिरामिड रखना है। इससे माइंड, बॉडी और सोल इन तीनों स्थितियों में इंप्रूवमेंट हासिल होता है, अर्थात ये ट्यूनअप होती है। एक प्रकार से ये बोल सकते हैं कॉस्मिक इंपैक्ट यहाँ पर आपको ट्यूनअप करता है। अष्ट विनायक कवच धारण कर सकते हैं, अर्थात जो गणपति भगवान है उनके लिए अष्ट विनायक अपने आप में वरदान है। लोग अष्ट विनायक की यात्रा करते हैं, रोजाना अष्ट विनायक का पाठ करते हैं, अष्ट विनायक स्तोत्र का पाठ करना है। तो आपने अष्ट विनायक कवच बना करके धारण करना है और इसके लिए आपने अपना नाम, अपने पिता का नाम, अपनी माता का नाम या जो भी शादीशुदा है बहनें वो अपना नाम, अपने पति का नाम, ससुराल का गोत्र और साथ साथ अपने माता पिता का नाम भी देंगी। ये सारी सूचनाएं आपको हमारे जोधपुर ऑफिस में देने से आपके नाम से ही अष्टविनायक कवच का निर्माण होगा और वो आपको ही फायदा करेगा, आपको ही धारण करना है। जो लोग भी अष्टविनायक कवच चाहते हैं उनको ये प्रयास करना पड़ेगा, जोधपुर ऑफिस में उनको संपर्क करना पड़ेगा। वो जो भी फोन उठाएंगे वो आपसे सारा सूचनाएं, जितनी सूचनाओं की आवश्यकता है वो सब सूचनाएं लेकर के आपके नाम से ही कवच का निर्माण करके घर बैठे हुए आपको कवच प्राप्त हो सकता है। उसके लिए प्रोसीजर आपने फॉलो करना पड़ेगा। वो जब आप फोन करेंगे, कांटेक्ट करेंगे तो आपको जानकारी दे दी जाएगी।
तो आज के एपिसोड में इस बुध के गोचर में सिर्फ इतना ही। स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, अपना अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे, गणपति बप्पा आपकी रक्षा करे। धन्यवाद।